कागज यदी जनता दल उनाइटिज ने दिया, तो पसाने का काम दूसरा किसे कर सको है? कागज देने वाले से पूछिए कि एविडेंस किसे ने दिया? एक आदमी भी नहीं बचा है, जिसको पाटी से निकाले नहीं है. सब को फसाने का काम यहार में एक व्यक्ति करते हैं, उसका नाम है नितीज कुमार जी से जानना चाहता हूँ, कि नितीज कुमार जी आप का क्या रॉल है, आप ने ही लादू जी को फसवाया, और आपने ही तेज़स्वी आदम को फसवाया. मितीज कुमार जी से जाकर पूछना चाहिए, कि यह कागज आपने दिया, तो भाज़पा कैसे फसा से, लालू जी को जेल में किसने रखा थे, निस्व च्यानवे में देश के परधान मंत्री दिवगोडा जी थे, और राश्तिय अद्यक जंता दल के लालू जी थे, तो अब बताईए उस समय कौन सरकार थी, CBI को किसने लाया, देखिए कागज देने वाले से पूछिए, कि एविडेंस किसे ने दिया, वो तो जंता दल इनाटेट के निताओं ने दिया ना, नितीज कुमार जी ने पूरे इस सर्जियंट को रचने का काम किया, और सब के खिलाब, मैं तो उन्हें सोचिया, उन्हें 99 से जेनरा हूँ नितीज बाबु, रोज ही लोग राज़िपाल के आज आते थे, तो मैं तो जानता हूँ, नितीज कुमार जी जैसा सर्जियंट कारी, वरुपिया आपको नहीं मिल सकता, वरुपिया इसलिए मैंने कहा, नितीज बाबु को, कि नितीज बाबु, रोज अपना चोला बदलते हैं, लालु जी क्या कहते हैं, साप जो है, अपना कवर छोड़ता था, छोड़ता है, उसी तरह लालु जी कहते हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, एक एक बात लालु जी ने कहा है, या उनके सहयोगियों ने कहा है, नितीज जी, साल, दो साल में उनका मन बर जाता है, सायोभी बदल लेते हैं, व्यक्ति बदल लेते हैं, एक आदमी देख लिए हैं, पूरे जो जदियू है, तो समता पार्टी का दौर हुआ तक चड़ाले हैं, एक आदमी भी नहीं बचा है, जिसको पार्टी से निकाले नहीं हैं, इंक्लूडिन उनके रास्तिय अद्धर, उनके कही रासवा के सदर, सबको फसाने का काम यहार में एक व्यक्ति करते हैं, उसका नाम है नितिश कुपार। पार्टी एक दम सही कर रही है, क्योंकि वहीं लोग तो फसा हैं, फसाने का काम सिप और सिप नितिश कुपार करते हैं और कोई दुसरा है, उमीद ही मैं नहीं करता हूँ, कोई नैतिकता राजद में हो, यह सब मैं नहीं जानता हूँ, मैं तो लालु जी को देख रहा तब तक उन्होंने बद नहीं छोड़ा, लेकिन नितिश कुमार जी से जानना चाहता हूँ, कि नितिश कुमार जी आप क्या क्या रहा हूँ, आप ने ही लालु जी को फसवाया, और आपने ही तेजिस्वी आदब को फसवाया। सिर्फ खबर दिखाना देश्वा न्यूज का मकसद नहीं, देश्वा न्यूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए।